तो भाई, Redmi Note 7 Pro बहुत खतरनाक सा competition phase करने वाला है, क्योंकि इंडिया में 22 April को Realme 3 Pro रिलीज होने वाला है, जो की बहुत बवाल मचाने वाला है, क्योंकि इसकी specification है, वो Redmi Note 7 Pro से काफी अच्छी सुनी गई है, और इसकी जो real specification है, वो मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो म जिसके कारण उसने अच्छे कासे phones को competition दी थी, उसी के साथ अब Realme 3 Pro रिलीज होने वाला है, जो बिल्कुल खुला खुला चैलेंज करने वाला है, Redmi Note 7 Pro को, तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं उसकी specification के बारे में, और कुछ एक side-by-side comparison करके बताऊंगा कि क्य जो है Redmi Note 7 Pro में नहीं है, तो Realme 3 Pro में होने वाला है, तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिए, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं गिया है, तो प्लीज गाई सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे 1000 सब्सक्राइबर काफी जल्दी ह तो प्लीज गाई सब्सक्राइब करिए, तो चलिए हम शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, तो मेरा नाम है नमन आप देख रहे हैं TechPlusGadgets.com, so let's get started. तो सीधे बात कर लेते हैं Realme 3 Pro के स्पेसिफिकेशन के बारे में, तो इसमें आपको Snapdragon 710 processor मिलने वाला है, वो भी 6GB RAM के साथ, और अगर मैं बात करूँ Redmi Note 7 Pro में, तो Redmi Note 7 Pro में आपको 675 Snapdragon मिलता है, जो की काफी कम है, अगर मैं compare गाता हूँ Realme 3 Pro के 710 chipset के साथ, तो भई, प्र आगे है, और अगर मैं इसकी डिस्पली की बात करता हूँ, तो डिस्पली जो दोनों का है, वो काफी मल हद तक सेम है, like 6.3 इंच का आपको Full HD दिस्पली देखने को मिल जाएगा, जब वो फोन रिलीज होगा, उसके बार हमें देखने को मिलता है, कि उसके जो पिक्सल्स व रेटरी मिलने वाली है, और अगर मैं इसकी ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करता हूँ, तो इसमें आपको Color Quest, जो है, इसका UI मिलने वाला है, और वो Android 9 Pie की ओपर मिलने वाला है, तो यह भी जो है, वो सिमिलर है, Redmi Note 7 Pro के, और भाई, एक चौका देने वाली, जो मिरको स्पैसि लगी है, वो लगी है, इसका camera section, क्योंकि Realme 3 Pro ने, ऐसा कह सकते है कि competition या फिर copy, like, same to same ditto, जो है, Redmi Note 7 Pro का camera, जो है, पूरी specification उठा के अपने में लगा दिए, क्योंकि इसमें आपको 12MP का front camera मिल रहा है, वो भी HDR support के साथ, जो Redmi Note 7 Pro पहले दे चुका है, और इसका जो पीछे का camera है, रियर camera है, वो भी बिल्कुल सेम है, क्योंकि Redmi Note 7 Pro जो है, वो फेमस हुआ था, अपने camera के का रहा है, उसका camera था, तो भाई, उसी को competition देने के लिए, Realme 3 Pro ने भी same camera जो है, रियर में अपना लगा दिया है, 48MP का camera जो है, वो आपको Realme 3 Pro के देखने को मिलेगा, तो भाई है, competition का level आप देख सकते हो कि किस हद तक बढ़ चुका है, और अब main बात जो है, वो इसके price range है, जो price range जो है, बड़ी चोका देने वाली मिली है, क्योंकि इसकी जो price range है, वो 13,999 रुपे है, रेड मिनोर 7 Pro की भी 13,999 रुपे है, लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा सा जो जो है, वो में आपको बताता हूँ, जो रेड मिनोर 7 Pro है, वो 13,999 रुपेज में आपको 4GP वाला वेरेंट देता है, जिसमें आपको 64GP की internal storage मिल जाती है, तो ही आपको 4GP वाला मिल रहा है, और भो भी snapdragon जो है, जो snapdragon है, वो कम है, लेकिन अगर हम बात कर रियल में 3 Pro की, तो उसका जो प्राइज है, वो भी सेम है, 13,999 लेकिन वो आपको 6GP RAM के साथ देगा, और 64GP internal storage के साथ, और उसका जो snapdragon है, जो प्रोसेसर है, वो भी काफी अच्छा है, Redmi Note 7 Pro की तो भाई, बहुत जादा competition चल रहा है, अब देखते हैं कि जब ये phone जो है, मार्केट में आ जाए से competition देने वाला है, Redmi Note 7 Pro, तो भाई, अब मैं आप लोगों के suggestion का वेट कर रहा हूँ, अगर आप लोगों कोई भी suggestion हो, कोई भी question related to both this phone, या कोई भी other technology के बारे में, तो आप please comment करें, और comment करके मुझे बताईए, मैं आपके हर एक question का जवाब देनी की पूरी कोशिश करूँ तो thank you so much guys for watching this video, मिलते हैं next video भे, तब तक के लिए, bye bye, take care and peace